हेलो दियर स्टूडेंट्स वेलकम तो गेट अकेडमी यह सी 19 का कोश्चन हम सौल कर रहे थे लगबग 12 कोश्चन हमारे पास थे तो हमने अभी तक 10 कोश्चन सौल कर लिए और अब हम पार्ट 4 की बात कर रहें कुछ कोश्चन ऐसे थे जो नॉर्मली स्टूडेंट लोग अप सब्सक्राइब कर रहें तो यहां पर थोड़ा सा कुछ लोगों को लगा कि यह कोश्चन बनेगा कैसे स्ट्राइब करते हैं को और यहां पर अगर मैं बात कर रहें तो यहां पर यहां पर हम बैसिकली कोड़रेट सिस्टम की बात करते हैं हमारे पास यहां पर निगेटिव होने का चांस बनता नहीं है इससे यह पता चल रहा है कि हमारे पास और तो पहला तो चलो यह पता चला सब्सक्रांइब कर लेता हूं तो मैं इसको अगर फर्स्ट वार्म में सोच लेता हूं यह 8 इसको अपन सिंपल कर लेते हैं, इसको अपन U, V, W या P, Q, R जो भी अपना मन करें, वो आप ले लो, तो मैं इसको अगर U, V, W ले लिया, तो यह जो X, Y, Z के फॉर्म में होने वाला है, यहां पर, अगर मैं इसको U, V, W ले रहा हूं, तो यह U, प्लस V, प्लस W जो होगा, वो positive sense में अगर मैं ले रहा हूं, तब, तो यहां से अगर मैं इसको ले ले लेता हूं, निकाल लेता हूं, तो अगर मैं इसको convert कर देता हूं, simple, एक integral के form में, तो volume का जो value आने वाली है, जो volume के value आने वाली है, उस volume की value में हम क्या करेंगे, कि 8 का last में multiply कर देंगे, तो हमारे पास exactly answer आजाएगा, कि क्या हमारे पास value volume के आने वाली है, तो वो open कर लेंगे last में, चले ठीक है, अब बात कर लेते हैं, यू वी डबलो हमारे पास है, तो पहले एक बार लिख के देख लेते हैं, कि क्या होने वाल है, तो अगर मैं लिखा u की value जो मैं लिख रहा हूं, तो वो मेरे पास है, x by a to the power 2 by 3, ठीक है, तो यहां से क्या हो गया, power इधर लाया मैंने, तो यह हो गया, x by a is equal to u to the power, मेरे पास क्या आगया, 3 by 2 आगया, यहां से अगर मैं dx निकालना चाहूं, क्योंकि मेरे को volume का अगर, आपको पता होगा कि volume जो होता है, अगर मैं volume की बात करता हूं, तो volume मेरे पास जो है, वो volume क्या होता है, volume होता है, triple integral, क्योंकि volume का मतलब कि x के side पे सबको जोड़ा, y के side पे जोड़ा, z के side पे सबको add करता हो, तो volume आ गया, तो यह हो गया 1 मेरे पास, और यह हो गया dx, dy, dz, ठीक ना अब यहां पर क्या और एक वाली उदर चले कि सब कुछ सही है डी-एक्स निकालो चलो तो डी-एक्स निकालते सिमिलरली डी-डी-जट कर देंगे वह सिमिलरली कर लेंगे हमाना तो यह तो कॉमन हो गया तो यह आ गया यू टू दी पावर अच्छा ठीपाइट बहार बहार भी तो यह है न तो फ्रीड़ी नीचे आया और यू का पावर आ गया मेरे पास 3 बाइट 2 माइनस 1 ठीक है और यह डी-उभी लगा देते हैं यहां पर क्याहां पर A jet com यह यहां पर क्यों जेगा सीज़ेगा यह Formula ओज है त्ट्वायद मुझे ओधा करते हो रिकवालियू में की बात कर ले तो वायद हो में पोजिटीव सेंस में था तो all power of x is even then it is symmetric about y-axis if all power of y is even then it is symmetric about x-axis similarly अगर एक का power even है तो 2 के about symmetric हो गया तो simple है ना भाई यहां पर square के form में मेरे पास दिख रहा है तो मेरे को पता है जितना x में positive बनेगा हुत्ता negative बनेगा simple है okay same वैसी y में same वैसी z में तो 2, 2, 4, 2, 6 तो हमारे पास हना 2 के form में बात कर रहे हैं में लोग तो 4 उपर और 4 जस नीचे 4 positive 4 negative total 8 चलिए यहां पर मेरे पास 8 से multiply किया अभी तक हमारे पास ठीक है volume की value निकालने वाले है तो यह आगे 8 मेरे पास triple integral और dx की value कुछ खतरनाक हो रही है देखते क्या हो रही है a 3 by 2 और u का power मेरे पास है 3 by 2 minus 1 यह बहुत यह अच्छा एक formula है यहां ही पर हम लोग डिस्क्लेट कंडिशन वगर अभी पढ़ते हैं बहुत यह अच्छा formula हमारे पास गामा function का भी दिखेगा आपको से मेरे पास वी के form में लिख लेता हूं तो यह आगे मेरे पास 3 by 2 B वी का power 3 by 2 डियू यहां नहीं लगा रहे लास्ट में लगा देंगे ठीक है ना माइनस वन और 3 by 2 और यह C और W और 3 by 2 और माइनस वन यह अगे डी यू डी वी और डी डव्य चलिए यह आया आंसर तो बहुत सारे बच्चे तो इतना सब देखने के बाद घबरा जाते कि क्या हो रहे करके फिर भी आपको सॉल कर लेते तो यह मेरे पास हुआ 2 2 4 2 8 तो यह वाला 8 नमस्ते हो गया यहां से बचा 3 3 3 तो किता है 27 A B C divided by 8 करने का नीड नहीं है और यह मेरे पास आ रहा है ट्रिपल इंटिग्रल तेके सब कुछ यूज हुआ की नहीं हुआ यह यूज हो चुका है यह यूज हो चुका है यह यूज हो चुका है यह 3W लिख लेते हैं यह मेरे पास आ गया यूज और यहां पर मेंशन करना जरूरी है तीन चुटकी लगा कि यू प्लस वी प्लस डब्ली जो है वह लेस्ट न इकोटू 1 में अपन जा रहे है तो यह ना गामा फंक्शन का बहुत अच्छा फॉर्मूला हमारे पास आता है बह अभी तक गेट मम ने एक बार भी इसको यूज किया नहीं है गामा फंक्शन की इस फॉर्म को इस पेशली तो अब हार पास आ गया कुशन तो बहुत सारे लोगों से कुशन इस फॉर्म में बना भी नहीं होगा बट फिर भी अगर मैं आप देख रहा हो ध्यान से तो मेरे पा होता है फॉर्मूला कि अगर मैं बात कर रहा हो 3D में तो यह मेरे पास फॉर्मूला ठीक इसको आपको करना सॉल सॉल भी करना असान है यहीं पर कर लेते हैं क्या दिक्कत है तो यह आगे मेरे पास 27ABC इंटू चलिए इसको सॉल करते हैं तो गामा 3 by 2 तो गामा 1 by 2 प्लस 1 1 1 by 2 प्लस 1 तो 1 by 2 गामा 1 by 2 अगर कोई अगर मेरा वीडियो यार प्लीज गामा का आप लोग जाके देख लेना क्योंकि नए जितने भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं हाना वो फिर आप लोग वीडियो अभी देखे नहीं फिर आपको लगेगा कि यह मैं क्या क्या बोल रहा तो 3 बैटो को लिखा किया 1 by 2 प्लस 1 1 by 2 प्लस 1 तो 1 by 2 गामा 1 by 2 गामा 1 by 2 वो था अंडर रूट पाई हाना अंडर रूट पाई थीक है तो यहां पर मैं लिखता हूं इसको तो क्या आ गया यह यह मेरे पास आ गया 1 by 2 गामा 1 by 2 का पावर 3 and whole divided by कितना है तो 3399 9 9 प्लस 9 ब 9 by 2 प्लस 1 के फॉर्म में तो यह आ जागा 9 by 2 7 by 2 तो अपने पास क्या क्या आ रहा है 9 by 2 7 by 2 5 by 2 3 by 2 1 by 2 और अंडर रूट पाई क्योंकि अंडर रूट पाई क्योंकि गामा 1 by 2 लास्ट में आएगा यह यह जाने है यह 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 जो हमारे पास यहां पे लिखा हुए यही लेता है आप भी नोट कर ले कॉपी में कि गामा 1 by 2 जो होता है वो होता है अंडर रूट पाई तो यह मेरे पास चलिए अब इसको कम्प्लीट सॉल करते हैं मैं इसले बोला था एक आधी कोशन लेंदी और हमारे पास complicated form में दिखा है बढ़ ठीक है चलो सॉल करी लेते है त तो एक पाई एक पाई पाई का स्कार तो पाई तो बचेगा चलिए यहां से देखते हैं कौन है पाई वाला नहीं है चलो यह तो नहीं होगा ठीक है कुछ तो खतम हुआ कम से कमाना चलो तो एक मेरे पास पाई बचने वाला है ठीक है 1 by 2 का पावर 3 है तीन बार 1 by 2 आने व भी हुआ अब अगे सोटे क्या क्या हो एबीसी तो रहेगा ठीक है ईबीसी रहेगा दोल बी सीरह वूरख बेल्कुल आगे सोटे और क्या आगे शोटे और क्या तो देखते हैं यहार से मैं इसको कटा दिता हूँ लaciया 27 कट गया यह तीन से quandu देते शोट यह कटा उपर मेरे पास option में है 4, option में मेरे पास है 2 और option में मेरे पास है ये पाई वाला form देखते हैं उपर क्या हमारे पास दिख रहे हैं ठीक है ना उपर क्या मेरे पास दिख रहे हैं तो उपर तो ये जाएगा उपर ये जाएगा दोनों उपर और बाकी सब तो समाप तो चुक है सिर्फ टू टू जाएगा तूटू का मतलब क्या होता है फोर तो यह मेरे पास आ गया फोर तो यह मेरा आंसर हो गया ठीक है तो यह मेरे पास आंसर हो गया option A is the correct answer तो यह question में हम लोगों को जानने लाएग चीज थी कि इसके बाद जो मैंने आपर formula अपलाई किया था और उसके बाद फिर गामा का solution तो maximum लोगों से वाला नहीं बना इसको एक और तरीके से सृल कर सकते हैंना इसको एक और तरीके से सकते हैं कि हम इसको Thrones editing जाख ले और फिर वापकर सब्सक्राबकर लोगता को как reminder Ret Immediately घ ensorse तो सिंट्टियों होती है ऐसेंश पर इस Não को दिखा हुआ है तो इस वले कुश्चन में हम लोगों को टार्गेट क्या होता है जो मैंने रेशेडू थीयू आप लोगों को बताया है वह अपने को रेसेड्यू बेसिकली लिखेंगे क्या है अगर यह सिंपल को लोगा तो रेसेड्यू की वैल्यू not equal to zero आजाए कि देखते हैं क्या होता और क्या करने वाले हम दोगंty मैंने फॉर को अपर को अपन इस इसमें multiply करते भी में और को अपन चेक करते हैं यह का मैं अपन करने वाले क्यूंकर यह पर जो पोल की बात किया हुआ है यह यहां पर यह जो मैंन Hack की कि बात किà हुआ है यह यह वहाँ है तो क्या होते था अगर मैं रसीडू लेते यह ओता था limit र्र보 यह होता था यह मीरे पास एफ जैसे मेरे पास यहें किया है यहाँ है यह यह यहाँ है और 10 residue z at pi by 4 लिख लेते हैं मैं लिख रहा हूँ at pi by 4 तो यह मेरे पास क्या रहा है दिखता है यह मैंने लिखा ला limit z tends to pi by 4 z minus pi by 4 आपके pass into fz यह रहा है तो 1 upon cos z minus sin z चले ठीक है अगर मैं इसमें put करता हूँ pi by 4 ठीक है ऐसी just put करके देखते है तो z minus pi by 4 pi by 4 minus pi by 4 0 cos pi by 4 1 upon cos pi by 4 45 degree cos 45 degree 1 upon root 2 1 upon root 2 minus 1 upon root 2 sin or cos same होता है 45 degree ऐसा है इंगल है इसके लिए sin or cos same यहाँ पर भी 0 यहाँ पर भी 0 नमस्ति होगे l hospital method लगाना पड़ेगा आपके पास क्या रहा है उपर नीचे का डिफ्रेंसेशन क्या z का डिफ्रेंसेशन वन इसका जीरो तो यह आगे वन पहले लिख ले तो limit z tends to pi by 4 उपर का आया वन इसका डिफ्रेंसेशन करेंगे cos z का डिफ्रेंसेशन minus sign z minus sign z and minus sign z का differentiation cos z अब मैं put कर देता हो z बरावर pi by 4 तो यह क्या आ गया 1 upon यह आगे मेरे पास sign z pi by 4 पूट करना है तो minus 1 by root 2 and minus 1 by root 2 ठीक है न तो किसी भी एंगल से यह तो 0 नहीं आ रहा मेरे पास क्या आ रही है 1 by root 2 1 by root 2 2 by root 2 तो मेरे पास क्या आ गया यह मेरे पास आ गया यह पूरा का पूरा अगर मैं solve कर लेता हूँ तो यह आ गया 1 upon 2 by under root 2 और इसको अपन कटा देता है minus sign के साथ है is it not equal to 0 जैसी मैं बोल रहा हूँ it is not equal to 0 तो यह वाले form में अगर मैं जा रहा हूँ it is not equal to 0 इसका मत्तब एक simple pole है और कुछ नहीं यह simple pole है और कुछ नहीं तो हमारे पास answer आ गया option से simple pole ठीक है तो इस step के question में भी अपने को ज़्यादा सोचना थोड़ा सा ऐसा पड़ेगा कि कैसा आपको apply करना है या किस फॉर्म में आपको जाना है आपको basic idea होना चाहिए जैसे यह वाला question था तो यह वाला question basically जो यह question था हमारे पास तो यह वाला question है वो basically हम लोग integral calculus में multiple integral के volume वाले part में जाते हैं वहाँ पर हम लोग यह सारे questions हम लोगो दिखते हैं ठीक है तो ऐसे questions में कुछ student ऐसे होते हैं जो apply कर रहे हैं और अगर आपको apply करते बन रहे हैं बिल्कुल आप apply करिए हाना यह तो कुछ एक आद दो question ऐसे हैं जिसमें आपको थोड़ा सा tension होगा इसके पहले के 10 के 10 question थे एकदम आसान वो भी आसान था वो भी आसान था इस वाले के साथ मैंने उसको mix किया कि single question all करके वीडियो बनाने की जगा मैंने उसके दो question ले लेते हैं तो टूटू के पार्ट में भी जो थीन वीडियो है मैं पास टूटू के questions के पार्ट में एक यह एक वराइटी के questions मैंने वहाँ पर लिया हुए इसके पहरे जो question अभी वीडियो रिलीज हुआ थो उसमें probability के बाद मैंने करी हुए है तो आप एक एक करके अराम से देखेगा जब आप वीडियो देखर है तो यह focus करेगा अगर आप कुछ नई 2019 गेट एसपरेंट है तो 2019 गेट एसपरेंट को तो एक सिंपल सा में सजेशन दोगा मैंने अभी तीस से पहते इस दिन में मैस के से पंड़ास के बारें बात करी कि नाइट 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 आप यूज करें सोने वाले पार्ट में थोड़ा सा तो मेंटलि वर्क में फोकस करने के लिए अपको इध्यान में रखना है कि आप अच्छे से नाइट में उटिलाइज कर सकते हैं मैत्स के साथ में प्रैक्टिस के साथ आप यूज कर सकते यह बहुत इंपर्टेंट चीज़ घ्रैंश को फूल-on प्रैक्टिस के साथ यूज करें तो जो 19S परेंट है आपको एक चीज़ देखनी की जोरत है कि अभी कुछ नया कंसेट जानने का आपको टेंशन नहीं लेने का ज्यादा नया कंसेट के बारे में सोचना नहीं है आपका जितना कंसेट बिल्डप होगे आप उतनी अच्छे से नाइट में प्रेक्टिस कर करें पहले दिए करें फिर आप और सौर इसका मताब समझने की जोरत हैं क्या करना अच्छा लग रहर इसका मताब पर इस टेम पर बात नहीं कर सकते जो अभी 3rd 4 semester के बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं आप number of questions, plenty of questions all करो, कोई दिक्कत वाली बात ने अपने बात, time sufficient है, और 2020 वाले लोगों को अब strategy plan करनी पड़ेगी, जिनको भी get 2020 aspirant है, mathematics में, मैं mathematics की जिम्मेदारी ले रहा हूं, तो जाएंगे, मेरे दिमाग में कुछ और आएगा कि इस particular topic को कैसे पढ़ना चाहिए, तो मैं topic के पढ़ने के उपर भी video बनाऊगा, क्योंकि क्या होता है, कि आपको कई बार तो यह समझ नहीं आता, कि अब चालू कुछ concept आप कर रहे हैं, कुछ पढ़ना चालू कर रहे हैं, अब self study करो तो आपको पता ही निचल पारा पढ़ना कैसे है, तो मुद्दे की बात वही आ जाती कि कहां से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, सब के बारे में धीरे-धीरे वीडियो आने चालूंगे, सब कुछ आपको पता रहेगा, इतना है कि 2020 वाले अब strategy के उपर आप focus करे because exactly we have one year, तो one year full on plan के साथ अगर आपका बितेगा, तो result guaranteed बहुत अच्छा आएगा, thank you so much